हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए पनीर की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अनोखी सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को पहले इस तरह से ऊपर से जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट है इसे हम काट के अलग कर देंगे, इसे हम सब्जी में यूज़ करेंगे। और जो बाकी का ये चौकोर पीस है बड़ा सा पनीर का, इसे हम इस तरह से स्लाइसेस में काट लेंगे। मैंने इसमें से छः स्लाइसेस काटे हैं, आप चाहें तो चार स्लाइसेस में भी इसे काट सकते हैं। और अब हम इसके लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर एक बोल लिया है, इसमें एक चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच ही बारीक कटी हुई गाजर, एक से दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और तीन से चार चम्मच बारीक कटी हुई पत्ता गोभी डाल देंगे। और साथ ही इसमें चार चम्मच चीज़ डाल रही हूँ। मैं यहाँ पर डाइस चीज़ यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मोज़रेला या प्रोसेस्ड कोई सा भी चीज़ आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास चीज़ ना हो तो आप हमने जो इसमें पनीर रखा था अलग करके, आप पनीर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। साथ ही इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे, ये भुने हुए तिल हैं। साथ ही एक चम्मच शेज़वान चटनी डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास शेज़वान चटनी ना हो या आप ना डालना चाहें तो आप इसकी जगह नमक, मिर्च और गरम मसाला डाल सकते हैं। साथ ही इसमें एक चम्मच हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक वैसे शेज़वान चटनी में है तो इसलिए हमने थोड़ा सा डाला है। नमक डालकर हम इसे वापस थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और ये स्टफिंग बनकर तैयार है। आप यहाँ पर नमक मिर्च टेस्ट कर सकते हैं, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आ रहा है इस टाइम। और अब हम इस ये पनीर की स्लाइसेस ले लेंगे और इसके ऊपर ये स्टफिंग रख देंगे, थोड़ा सा फैला के डालेंगे इस तरह से। ये तीनों ही स्लाइसेस पर हमने ये स्टफिंग डाल दी है और अब दूसरी पनीर की स्लाइस से इसे कवर कर देंगे और इसे हल्का सा ऊपर से प्रेस कर देंगे इस तरह से। अब गैस पर एक पैन या तवा रखेंगे, इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल को इस तरह से हल्का सा फैला लेंगे और इसके ऊपर ये पनीर के पीसेस रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे ऊपर से हल्का सा प्रेस करते हुए अच्छे से सेक लेंगे। इस तरह से सेकने से इसके अंदर का चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, जिसका इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। साथ ही आपस में जो दोनों स्लाइसेस हैं अच्छे से चिपक जाएंगी। आप चाहें तो इसे ढककर भी पका सकते हैं या फिर आप इसे खुला भी पका सकते हैं। और ये एक पनीर के स्लाइस के ऊपर थोड़ी सी स्टफिंग दिखाई दे रही है तो हम इसके ऊपर ये पनीर का टुकड़ा रख देंगे। ऐसा करने से ये तवे पर स्टफिंग इसकी चिपकेगी नहीं। और अब ये पनीर की स्लाइसेस नीचे से अच्छे से सिक गई हैं तो अब हम इन्हें पलट देंगे। इन्हें पलटना बहुत ही आसान होता है क्योंकि ये चीज़ की वजह से आपस में अच्छे से स्टिक हो गई हैं। और ये देखिए दोनों साइड से इनके ऊपर हमें अच्छे से कलर आने तक और साथ ही चीज़ के मेल्ट होने तक हमें इन्हें सेकना है। और ये दोनों ही साइड से अच्छे से सिक गई हैं तो अब हम इन्हें उतार लेंगे और इन्हें छोटे पीसेस में काट लेंगे।
ये देखिए इस तरह से आप चाहें तो इसके ऊपर टूथपिक लगाकर इसे स्नैक्स की तरह भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इसके अंदर का आप चीज़ देखिए बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है, बहुत बढ़िया लग रहा है ये। और अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करेंगे। ग्रेवी के लिए कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। साथ ही जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे और एक छोटी चम्मच जीरा डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच लहसुन डाल देंगे बारीक कटा हुआ और एक छोटी चम्मच ही अदरक डाल देंगे और एक हरी मिर्च डाल देंगे बीच से काट कर इस तरह से स्लिट करके और इसे हल्का सा भून लेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए, साथ ही इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाए, तकरीबन एक से दो मिनट हम इन्हें भूनेंगे। और अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे हमने बिल्कुल बारीक काटा हुआ है इसमें डाल देंगे और इसे भी डालकर अच्छे से भून लेंगे। प्याज को भी हम हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक यानी कलर चेंज होने तक अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा हुआ है और हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच भुने हुए चने का पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो बेसन को भून कर भी डाल सकते हैं, बस एक चम्मच ही डालेंगे। इससे इसमें कोई टेस्ट नहीं चेंज होगा, लेकिन इसकी जो ग्रेवी है उसका जो कंसिस्टेंसी होगी वो बहुत अच्छी हो जाती है। और इसे डालकर भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। और साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो नॉर्मल लाल मिर्च भी डाल सकते हैं और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लाल मिर्च डालकर हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। इस तरह से प्याज के साथ लाल मिर्च डालने से जो सब्जी का कलर है वो बहुत अच्छा आता है। साथ ही इसमें हम दो टमाटर जिसको हमने ग्राइंडर जार में पीस कर अच्छे से प्यूरी बना ली है इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम इस समय हमने हाई कर दिया है क्योंकि हमें टमाटर को अच्छे से पकाना है। अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। बीच में एक बार आप ढक्कन हटाकर इस तरह से इसे चला लें और वापस इसे ढक देंगे या आप इसे खुला भी पका सकते हैं। और ये देखिए इस समय ये जो टमाटर का सारा पानी अच्छे से सूख चुका है, मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें यहाँ पर एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इन सबको वापस अच्छे से एक बार भून लेंगे। और ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें यहाँ पर पानी डाल रहे हैं। यहाँ पर मैं आधा कप गर्म पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, यानी जैसी आप ग्रेवी चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसे बिना पानी डाले यानी इस जो सब्ज़ी को ड्राई भी बना सकते हैं, बिल्कुल मसालेदार सब्ज़ी बनती है। और मैंने इसमें पानी डाला है, उसे एक उबाला आने देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच घर की ताज़ा मलाई को इस तरह से ब्लेंडिंग जार में आप इसे ब्लेंड कर लें या फिर चम्मच से अच्छे से फेंट लें, इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं बाज़ार से लेकर और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीम या मलाई डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बहुत बढ़िया हो जाते हैं। और अब हम इन्हें ढक देंगे। ढककर हम इसे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और अब हम इसमें पनीर डाल देंगे ग्रेट करके इस तरह से। जो हमने थोड़ा सा पनीर का टुकड़ा रखा था बस वही हम इसमें डाल रहे हैं। साथ ही इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारी गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसमें पनीर के पीसेस नीचे रख के ऊपर ग्रेवी डाल सकते हैं। और साथ ही अब हम इसे थोड़ा सा हरा धनिया और साथ ही अदरक के जुलियन से गार्निश कर देंगे। और ये अदरक के जुलियंस कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी, इसका तरीका मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। और ये सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा शानदार है, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। आप इसे रोटी, नान, परांठा या फिर राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स में। और साथ ही अगर आप इस तरह की रोज़ नई नई रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।